नमस्कार साथियों, और आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे जनवरी 2021 के करंट अफेयर्स के बारे में। आपको बता दूं, जनवरी महीने में जो भी आपकी घटनाएं घटी हुई हैं, देश की हो, दुनिया की हो या फिर आपके राज्य से हो, उनसे आपकी परीक्षा में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ शामिल किया गया है। और इस तरह के क्वेश्चंस आप सभी जानते हैं कि स्टेट PCS हो, सिविल सर्विस हो, इन सब में पूछे जाते रहते हैं। वनडे एग्जाम में आप देख लीजिए, SSC, bank, railway, post office या शिक्षक, या आप देखते होंगे कि पुलिस भर्ती में भी पूछ लेता है, पेपर होता है जो एसआई में। इस तरह के देखिए, सीधी सी बात है कि आप अगर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें आपके इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि एक लाइन में आप देखते हैं क्वेश्चंस दे देता है और नीचे चार ऑप्शन दे देता है आपके लिए, तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। और इस क्लास में आपके वही क्वेश्चंस शामिल किए गए हैं जो आपकी परीक्षाओं में आने की संभावना है। और एक बात और आपको बता दूं, देखिए आप लोग जब भी किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप दो तरह के आंकड़े देखते होंगे। एक तो आप देखते होंगे स्थायी आंकड़े। मान लीजिए देखिए कोई दिवस मनाया जा रहा है तो इसके बारे में स्थायी आंकड़े तो यही हो जाएंगे किस डेट को ये दिवस मनाया जाता है और पहली बार ये कब मनाया गया था। और अस्थायी आंकड़े कहने का मतलब होता है कि आप देखिए इस दिवस की कौन सी, इस साल की कौन सी थीम है, आप समझ रहे हैं बात। या फिर आप देखिए कोई रिपोर्ट जारी की जाती है, जैसे मान लीजिए असमानता रिपोर्ट, या आप देखते होंगे कि जेंडर गैप इंडेक्स आता है, ये पहली बार कब जारी किया गया था, ये आपके स्थायी आंकड़े हो गए। इसे आप लोग क्या कह देते हैं, स्टैटिक जीके भी कह देते हैं। इन आंकड़ों को हम लोग देखेंगे और जो करंट अफेयर्स से जुड़े इससे फैक्ट होंगे उन्हें भी हम लोग विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे। और याद रखिए क्लास थोड़ी लंबी हो सकती है, उसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब हम लोग बहुत सारे आंकड़े शामिल करेंगे तो क्लास बड़ी होगी ही एक तरह से, ठीक है। और एक याद रखिए कि ये 2021 करंट अफेयर्स के नाम से, मंथली के नाम से एक तरह से आपकी प्लेलिस्ट सूची बना देता हूँ, उसमें 12 महीने का आपका करंट अफेयर्स जो भी होगा वो डला रहेगा, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। और इसकी पीडीएफ की बात करूं तो आपको टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन किए होंगे, वहां इसकी पीडीएफ भी आपको डाल देंगे, या फिर आप लोग मेरी वेबसाइट पर उसकी लिंक भी आप लोगों को यूट्यूब पर मिल जाएगी, वहां जाकर आप लोग सर्च करके वहां भी आप लोग पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन को। अंग्रेजी कैलेंडर में नववर्ष दिवस मनाया जाता है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं नववर्ष एक उत्सव की तरह पूरे विश्व में अलग अलग स्थानों पर अलग अलग तिथियों और विधियों से मनाया जाता है। जैसे आप लोग अंग्रेजी कैलेंडर में देख लीजिए, इसमें आप सभी को मालूम है कि जब शुरुआत होती है, हर वर्ष की शुरुआत होती है और 1 जनवरी को आप सभी को मालूम होगा कि आपका क्या मनाया जाता है, नव वर्ष, new year, happy new year आप लोग कहते रहते हैं ना, उसी की बात हो रही है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और इसमें आप लोग क्या लगाएंगे, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। और आप देखिए, आप देखेंगे भारत में भी ये मनाया जाता है, समझ रहे हैं आप लोग। लेकिन आपको बता दूं, भारत में आप लोग देखते होंगे कि मार्च के महीने में इसे मनाया जाता है। चैत आप लोग सुने हैं ना, तो आप समझ सकते हैं कि इसे भी। और इस्लामिक अगर कैलेंडर का नया साल मुहर्रम होता है, आप सब मालूम है, उसको मनाया जाता है ऐसे। तो ये आप लोग कुछ याद रख सकते हैं, ये भी आप लोग याद रखिए। हिंदुओं में अगर हम लोग बात करें इसे, तो चैत नवरात्रि के प्रथम दिन यानी कि गुड़ी पड़वा पर हर साल विक्रम संवत के अनुसार चैत शुक्ल प्रतिपदा से आरंभ होता है हिंदू नववर्ष, ठीक है। तो उसे भी आप लोग याद रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने है, अगला क्वेश्चन, किस F1 विश्व चैंपियंस को ब्रिटेन का नाइटहुड सम्मान मिला है? किस F1 विश्व चैंपियन को ब्रिटेन का नाइटहुड सम्मान मिला हुआ है? इसमें आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इसमें कह रहा है कि वाल्टेरी बोटास, दूसरा है लुइस हैमिल्टन, तीसरा है मैक्स वेस्टपन और डी है आपका एलेक्स अल्बन। आप लोगों को इसमें से सही आंसर चुनना है। तो इसमें आप लोग देखेंगे क्या होगा, लुइस हैमिल्टन, यानी कि आपका डी ऑप्शन, माफ करिए बी ऑप्शन आपका कैसा रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। सात बार की F1 विश्व चैंपियनशिप लुइस हैमिल्टन को अब सर की उपाधि मिल गई है। और ब्रिटिश ड्राइवर हैमिल्टन को ब्रिटेन की क्वीन एलिजाबेथ ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइट से सम्मानित किया है। और आपको बता दूं, यह सम्मान पाने वाले व्यक्ति के आगे सर लगाया जाता है। और हैमिल्टन यह सम्मान पाने वाले छठे फार्मूला 1 ड्राइवर हैं। हैमिल्टन में पहले 5 ड्राइवर्स को यह सम्मान मिल चुका है। इसमें आप देखेंगे सर जैकी स्टीवर्ट हैं, सर स्टेलिंग मॉस हैं, सर फ्रैंक विलियम्स हैं, सर पैट्रिक हेड और सर जैक बॉथम हैं इस सम्मान को पाने वाले, ठीक है। तो इसमें आपका बी ऑप्शन रहेगा। अगला क्वेश्चन हमसे है, क्या पूछ रहा है, भारत ने निमोनिया की पहली स्वदेशी वैक्सीन लॉन्च की है, इसका नाम क्या है बताइए। भारत ने निमोनिया की पहली स्वदेशी यानी कि देसी विदेश वैक्सीन लॉन्च की है, जिसका नाम क्या है? इसमें आपका ए ऑप्शन कह रहा है न्यूमोफुल, बी कह रहा है न्यू मोपेट और सी कह रहा है न्यू मोरिज और डी कह रहा है न्यू मोसिल। बताइए इसमें से क्या होगा? तो आपका बता दूं इसमें से क्या होगा, न्यूमो सिल, ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और भारत ने निमोनिया की वैक्सीन डेवलप करने में के मामले में सफलता प्राप्त कर ली। और आप जानते हैं पुणे में एक संस्था है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, इसने भारत की पहली स्वदेशी विकसित न्यूमोकोकल वैक्सीन जिसे आप लोग न्यूमोसिल भी कहते हैं, इसे लॉन्च किया है। और याद रखिए न्यूमोसिल को सीरम इंस्टीट्यूट PATH और Bill and Melinda Gates Foundation के बीच एक दशक में सहयोग से डेवलप किया गया है। अब आप लोग कहेंगे यहाँ दो संस्थाओं का भी जिक्र हुआ है, तो इनके बारे में भी जान लीजिए। एक तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के बारे में और एक आप देख रहे हैं कि बिल और मेलिंडा गेट्स संस्था के बारे में। तो अगर हम इसके बारे में बात करें सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के बारे में, तो इसकी स्थापना आपको बता दूं कि 1966 में की गई थी। कब? 1966 में, याद रखिएगा। और पुणे भारत में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग बिल और मेलिंडा गेट्स की बात करें तो ये इसकी स्थापना सन 2000 में हुई थी। कहाँ हुई थी? सन 2000 में। और इसका अगर आप लोगों को हेडक्वार्टर जानना है तो वॉशिंगटन USA में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। इसकी PDF आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, तो मुझे लगता है कि आप लोग बेहतर इसके आंसर समझ पाएंगे। और इसके आंसरों को आप लोग अगर परीक्षा में आप पूछे जाते हैं क्वेश्चन इस तरह के, तो उनके आंसर भी दे पाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कौन सेल के अध्यक्ष का कार्यभार ग्रहण करने वाली प्रथम महिला बनी है? कौन सेल के अध्यक्ष का कार्यभार संभालने वाली प्रथम महिला बनी हुई है? इसमें आपके पास ऑप्शन है अनीता चौधरी, दीपिका सिंह, शोभा मंडल, शोभा देवगन। बताइए आप लोग क्या लगाओगे आप लोग? तो इसमें मुझे लगता है कि आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो शोभा मंडल लगाया होगा, यानी कि आप लोग क्या लगाएंगे? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, सी ऑप्शन सही रहेगा। अब आप लोग कहेंगे कि सेल का पूरा फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि आप देखते हैं Bank हो फिर आपका रेलवे हो, इस तरह की परीक्षाओं में इसके फुल फॉर्म से भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो इसका फुल फॉर्म है steel authority of India limited. इसका कार्यभार किसने संभाला हुआ है अध्यक्ष का? शोभा मंडल ने। और आपको बता दूं अगर इसकी स्थापना की बात करें स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की, तो इसकी स्थापना हुई थी 19 जनवरी 1954 को। इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? न्यू दिल्ली में। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कौन व्यक्ति नए उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? क्या पूछ रहा है?
कौन व्यक्ति नए उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? ये जनवरी के महीने में हुए थे, इसलिए आप लोगों से क्वेश्चंस पूछ रहा है। इसमें आप पूछ रहा है करणनाथ, बी कह रहा है उमेश सिन्हा, सी कह रहा है राजेंद्र भोसले और डी इसमें आपसे कह रहा है दिवाकर सिन्हा। बताइए इनमें से क्या लगाओगे? तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने लगा दिया होगा उमेश सिन्हा। उमेश सिन्हा। चुनाव के आयोग के बारे में अगर बात करें आपसे तो आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है, इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। भारतीय निर्वाचन आयोग आप लोगों ने संविधान में पढ़ा भी होगा। और आपको बता दूं जो उमेश सिन्हा है ये उत्तर प्रदेश कैडर के वर्ष 1986 बैच के IAS अधिकारी भी हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। 6 महीने का कार्यकाल विस्तार किए जाने की मंजूरी भी दी गई है और 30 जून 2021 तक जारी रहेगा, एक तरह से खत्म, ठीक है। और निर्वाचन आयोग के बारे में अगर हम लोग बात करें, भारतीय निर्वाचन आयोग के बारे में, तो इसकी स्थापना की बात करें तो 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी। और आप सभी लोग जानते हैं कि भारतीय निर्वाचन आयोग का काम होता है लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा सुन ही लिया है आप लोगों ने, विधानसभा, विधान परिषद के चुनाव करवाना एक तरह से इसका काम होता है। और आपके राज्यों में जो स्थानीय निकाय के चुनाव होते हैं, सरपंच के हों, फिर चाहे आपके नगर निगम, नगर पालिका, इनके चुनाव के लिए आपके ने देखा होगा कि राज्यों में भी अपना चुनाव आयोग होता है, ठीक है। और इसके अगर हम लोग चुनाव आयोग के पहले अध्यक्ष की बात करें तो सुकुमार सेन थे और इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। कहाँ देखने को मिलेगा? न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। और इसमें आप देखेंगे अगर तो इसमें क्या देखना है आप लोगों को, 25 जनवरी 1950 तो आप लोगों ने डेट याद रखी ही ली है कि नहीं रखी है, रख ली है कि नहीं रखी है, और इसे आप लोग जरूर याद रखिएगा। और संविधान का आर्टिकल अनुच्छेद 324 चुनाव आयोग से संबंधित है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नए महानिदेशक बने हैं? बताइए क्या लगाओगे इसमें? कौन व्यक्ति हाल में ही केंद्रीय सुरक्षा बल के नए महानिदेशक बने हैं? इसमें आप लोगों के सामने ऑप्शन है नरेंद्र राजपूत, बी कह रहा है विमलेश चौधरी, सी कह रहा है सुबोध जायसवाल और डी कह रहा है दीपक धीरज। आप लोग एनडीए की तैयारी करते हैं तो आपने देखा होगा इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, ठीक है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे बताइए? तो इसमें आप देखेंगे सुबोध जायसवाल होंगे, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा।
क्या होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। और जायसवाल के बारे में अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र कैडर के 1985 बैच के IPS अधिकारी हैं। अभी क्या है? IPS अधिकारी रहे हैं और उनकी नियुक्ति पदभार ग्रहण करने के से 30 सितंबर 2022 तक प्रभावी रहेगी, याद रखिएगा। अब आती है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की, तो इसकी स्थापना को आपको बताऊं कि 10 मार्च 1969 को की गई थी। 10 मार्च 1969 को। इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। कहाँ देखने को मिलेगा? न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्या पूछ रहा है आपसे? लियोन मेंडोंका भारत के कौन से ग्रैंड मास्टर बने हैं? लियोन मेंडोंका भारत के कौन से ग्रैंड मास्टर बने हैं? 63वें, 67वें, 71वें, 78वें। बताइए इनमें से कौन होगा? तो आप लोगों को याद रखना चाहिए इसमें 67वें होंगे, 67। क्या होगा? 67। भारत के लियोन मेंडोंका महज आपको बता दूं कि 14 वर्ष की उम्र में भारत के 67वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। और आपको बता दूं कि मेंडोंका ने इटली में तीसरा और आखिरी नॉर्म हासिल करते हुए यह उपलब्धि अपने नाम की हुई है। और आपको बता दूं ये गोवा राज्य से संबंध रखते हैं। कहाँ से हैं? गोवा राज्य से हैं। और आपको एक और बता देता हूँ, अब यहाँ गोवा राज्य की बात की गई है तो गोवा के बारे में भी कुछ याद रखिएगा। और आप में से कई लोगों की दिलचस्पी भी रहती है गोवा जाने की, रहती है या नहीं रहती है, या मैं झूठ बोल रहा हूँ? तो आपको बता दूँ गोवा राज्य के बारे में, तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि 30 मई 1987 को इसे राज्य का दर्जा मिला था और इसकी राजधानी पणजी है। और आपको बता दूं यहाँ राज्यसभा में आपकी एक सीट है, लोकसभा में आपकी 2 सीटें हैं और विधानसभा में आपकी 40 सीटें आपको देखने को मिलेगी। याद रखिए इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, ठीक है, सीटों के बारे में भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? प्रतिवर्ष विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? बताइए। विश्व ब्रेल दिवस आपके सामने 4 ऑप्शन दिए गए, 2 जनवरी, 4 जनवरी, 5 जनवरी, 3 जनवरी। तो बताइए कुछ। तो आपको बता दूं 4 जनवरी को। किसको? 4 जनवरी को। और हर साल आप देखते होंगे 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस के तौर पर लुइस ब्रेल की जयंती पर मनाया जाता है। और ब्रेल लिपि के आविष्कारक थे लुइस ब्रेल। इनका जन्म हुआ था 4 जनवरी 1809 को फ्रांस में। और आप सभी को मालूम होगा कि ये ब्रेल एक ऐसी भाषा है जिसका उपयोग दृष्टिबाधित लोग, जिनकी आंखें खराब होती हैं, लोग पढ़ने और लिखने के लिए करते हैं। तो इसे आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। और आपको ये भी याद रखने उनके सम्मान में किनके? लुई ब्रेल के। 2019 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व ब्रेल दिवस अनुमोदित यानी मनाने का किया गया था एक तरह से, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, किस राज्य सरकार ने राज्य में तमिल अकादमी की स्थापना की है? बताइए, किस राज्य सरकार ने राज्य में तमिल अकादमी की स्थापना की हुई है? बिहार, दिल्ली, गोवा, पंजाब। तो इसमें आप लोग दिल्ली लगाएंगे। दिल्ली के बारे में भी कुछ पॉइंट आपको बता दूं, क्योंकि आप देखिए राजधानी है हमारी दिल्ली और आपसे क्वेश्चन हो सकता है पूछ ले। तो याद रखिए दिल्ली भारत की राजधानी है। और आपको बता दूं अरविंद केजरीवाल के बारे में आप लोग सुने हैं कि नहीं सुने हो? तो उन्हीं की दिल्ली है एक तरह से, समझ रहे हैं, वहीं के सीएम है। आप लोग कई लोग कहते रहते हैं अच्छा काम भी करते हैं शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, समझ रहे हैं। अगर आप लोग यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो आपको 70 सीटें देखने को मिलेगी और लोकसभा में यहाँ आपको 7 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में यहाँ 3 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, इनमें से कौन जम्मू कश्मीर व लद्दाख के नए चीफ जस्टिस बने हैं? Justice Payal Goswami, justice Suresh Chaturvedi, justice Pankaj Mithal और जस्टिस राजवीर देवगौड़ा। और आप सभी को ये भी मालूम होगा कि जम्मू कश्मीर पहले एक जम्मू कश्मीर लद्दाख एक हुआ करते थे राज्य, लेकिन आप सभी को मालूम है कि जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया था, जम्मू कश्मीर लद्दाख। और आप देखिए दोनों आपके संघ शासित एक तरह से राज्य हैं आपके, केंद्र शासित, ठीक है। और आप सभी को मालूम होगा कि लद्दाख में आपके राज्यपाल होंगे और लेकिन विधानसभा नहीं होगी, लेकिन जम्मू कश्मीर में दिल्ली की तरह आप देखेंगे विधानसभा भी आपको देखने को मिलेगी। तो इसमें आप देखेंगे सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, पंकज मित्तल। और इसके बारे में अगर आपसे जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बारे में बात करें, कुछ पॉइंट आपको बता देता हूं, क्योंकि आप देखिए पहले लद्दाख और जम्मू कश्मीर से आप लगा हुआ हमारा जम्मू कश्मीर किससे है? पाकिस्तान से, समझ रहे हैं। तो इसलिए भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है दोनों के लिए। एक आपका एक तरह से क्या है, हाई कोर्ट है ना, इसलिए आप समझ रहे हैं। तो जम्मू कश्मीर के बारे में आपको बता दूं तो आप सभी जानते हैं कि ये बहुत पुराना राज्य है। इसका फाउंडेशन की बात करें तो 14 मई 1954 के पास देखने को मिलेगा। लेकिन लद्दाख राज्य की बात करें तो 31 अक्टूबर 2019 को ये अस्तित्व में आया था, ठीक है। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। और इसकी राजधानी की बात करें तो लद्दाख की कहाँ देखने को मिलेगी? लद्दाख की राजधानी की बात कर रहा हूँ लेह। कहाँ देखने को मिलेगी? लेह देखने को मिलेगी। ये भी आप लोग याद रख सकते हैं।
और नए अगर शोरूम में बात करें जम्मू कश्मीर की तो अभी आपने देखा है आया हुआ है, ये कोई बड़ी बात नहीं है कि बड़ी बात हो तो बताइएगा, ठीक है। और जम्मू की सबसे बड़ा नगर और जम्मू नगर, समझ रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कौन व्यक्ति अखिल भारतीय चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष बने हैं? कौन व्यक्ति हाल में ही अखिल भारतीय चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष बने हैं? बताइए आप लोग। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए, नीरज साय, नंदकिशोर जैन या राकेश बॉम्बे तांबे और संजय कपूर। तो ये इसमें याद रखिए संजय कपूर होंगे। कौन होंगे? संजय कपूर होंगे। अब आप पूछेंगे कि इसके बारे में भी बता दीजिए, ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के बारे में, तो आपको बता दूं इसका हेडक्वार्टर आपको चेन्नई में देखने को मिलेगा और इसकी स्थापना 1951 में हुई थी, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चले आगे चले हम लोग। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, किस राज्य की सरकार ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को 3 करोड़ रुपए देने की घोषणा की हुई है? पहला इसमें क्वेश्चन ऑप्शन क्या है? पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु। बताइए आप लोग। तो इसमें राजस्थान होगा। अब आप कहेंगे राजस्थान के बारे में भी कुछ बता दीजिएगा, क्योंकि राजस्थान से भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं कि आखिर राजस्थान है क्या। तो आप सभी जानते हैं कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा स्थान है राजस्थान का, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य राजस्थान। इसकी स्थापना की बात करें अगर हम लोग तो 1949 में इसकी स्थापना हुई थी, 30 मार्च 1949 को अस्तित्व में आ चुका था। इसकी कैपिटल जयपुर है आप लोग, यानी कि कैपिटल कहने का मतलब राजधानी की बात कर रहा हूँ। और आपको बता दूं यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो 200 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में आपको 10 सीटें और लोकसभा में आपको 25 सीटें देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और मेरा ऐसा मानना है कि देखिए कोई मेडल जीत के आ जाता है, उसके बाद आप उस पर पैसों की बरसात करते हैं। मुझे लगता है यही पैसा अगर आप लोग पहले खिलाड़ियों के जो प्रशिक्षण होता है आप वो जब सीखते हैं उस समय खर्च किया जाए तो आप देखिए हमारे देश में मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों की संख्या में इजाफा होगा, बढ़ते हुए दिखाई देंगे। लेकिन आप देखते हैं कि पहले उन पर खर्च नहीं किया जाता है, वो किस तरह से अपनी ट्रेनिंग पूरी करते हैं, लेकिन आप देखते हैं कि बाद में इन्हें किस तरह से कोई अगर मेडल जीत लेता है तो किस तरह से इन्हें सम्मानित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति भारत में ब्रिटेन के नए उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं? बताइए कौन होंगे इसमें। पहला ऑप्शन कह रहा है अरमाडो पीटरसन, बी कह रहा है आपका Alexander Ellis, JP Thomas, Hugo Johnson. बताइए, तो इसमें आप याद रखिए बी ऑप्शन होगा, अलेक्जेंडर एलिस। क्या होगा? Alexander Ellis.
भारत में ब्रिटिश हाई कमिश्नर एक तरह से नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कौन व्यक्ति भारतीय सेना के मानवाधिकार सेल के पहले प्रमुख बने हैं? कौन व्यक्ति मानवाधिकार सेल के पहले प्रमुख बने हैं? देखिए, मानवाधिकार सेल कहने का मतलब होता है कि आप लोग इंसान हैं, आपके अधिकार होते हैं। आपके अधिकारों को आपने देखा होगा संविधान के भाग 3 में आप लोग मौलिक अधिकार भी देखते हैं और आप लोगों को कई तरह के मौलिक अधिकार भी मिले हुए हैं। बोलने की स्वतंत्रता है, आप लोगों को लिखने की स्वतंत्रता दी गई है, आप देखिए आने जाने की स्वतंत्रता दी गई है, आपको विरोध प्रदर्शन करने की स्वतंत्रता दी गई है, आपको संगठन बनाने की स्वतंत्रता दी गई है। लेकिन याद रखिए, ये स्वतंत्रता आप लोगों को वहीं तक दी गई है जहाँ तक आप दूसरे के अधिकारों का हनन ना करें। मान लीजिए कि एक तरह से आप लोगों को बोलने की स्वतंत्रता दी गई है, अब आप लोग क्या करिए कि आप लोग किसी को उल्टे शब्द बोलने लग जाइए तो वहाँ आपकी स्वतंत्रता समाप्त कर दी जाएगी। ठीक है, तो इसमें भारतीय सेना के मानवाधिकार सेल के पहले प्रमुख कौन बने हुए हैं? इसमें ए ऑप्शन कह रहा है रघुनाथ सिंह, जितेंद्र सिंह, मोहन चोपड़ा, गौतम चौहान। तो याद रखिए गौतम चौहान होंगे इसमें। कौन होंगे? गौतम चौहान। भारतीय सेना ने पहली बार मानवाधिकार मुद्दे पर गौर करने और बल के ट्रैक रिकॉर्ड को बेहतर बनाने के लिए सुझाव देने के लिए एक प्रमुख मेजर रैंक के अधिकारी की नियुक्ति की है। और मेजर जनरल गौतम चौहान ने ये अतिरिक्त महानिदेशक मानवाधिकार के रूप में अपना पद एक तरह से ग्रहण किया हुआ है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे? जारी the Chronicle of philanthropy 2020 की रिपोर्ट में कौन सबसे बड़े दानवीर बने हैं? बताइए कौन सबसे बड़े दानवीर बने हुए हैं? दानी आप लोग समझते हैं ना, उसी की बात की जा रही है। तो इसमें आप लोगों से पहला Ratan Tata, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, Arthur Blank. तो आपको बता दूं इसमें आपके होंगे जेफ बेजोस, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। आप देखिए ये बिजनेसमैन है और आप देखिए अगर ये कमाते हैं तो बहुत सारे एक तरह से क्या करते हैं, दान भी करते हैं, डोनेट भी करते हैं। आप देखेंगे जारी the Chronicle of philanthropy, ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि वार्षिक रिपोर्ट है, हर साल ये निकलती है। और इसके मुताबिक दुनिया के सबसे अमीर शख्स ने 2020 में सबसे बड़ा दान किया हुआ है। अमेजन के मुखिया हैं, आप सभी जानते हैं जेफ बेजोस। इन्होंने 2022 में जलवायु परिवर्तन से मुकाबला करने के लिए 10 अरब डॉलर, अगर आप लोग भारतीय रुपये में इसे कन्वर्ट करें तो 732.39 अरब रुपये होते हैं, दान किए थे। और पिछले सालों के मुकाबले इससे बार अरबपतियों ने कम दान किया है। बेजोस के दान को यदि एक और देखें तो 2020 में 10 सर्वाधिक दान करने वालों में से 2.6 अरब डॉलर यानी कि 190.46 अरब रुपए का योगदान किया है, जो आप देखें कि वर्ष 2011 के बाद सबसे कम दान है, क्योंकि कोरोना महामारी में आप लोग याद रखिए बहुत लोगों को फर्क पड़ा है। अगर हम लोग इसके क्रॉनिकल ऑफ फिलैंथ्रोपी की बात करें तो इसकी स्थापना 1988 में की गई थी, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। किस राज्य की सरकार ने युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने हेतु लॉन्च पैड स्कीम शुरू की हुई है? बताइए। इसमें आप लोग क्या करोगे? हरियाणा लगाओगे, बिहार लगाओगे, या फिर आप देखिए मध्य प्रदेश या असम लगाओगे? बताइए। तो मुझे लगता है इसमें से आप लोग मध्य प्रदेश लगा दोगे। क्या होगा? मध्य प्रदेश होगा इसमें। और अब आप कहेंगे कि मध्य प्रदेश के बारे में भी कुछ बता दीजिए, तो आप लोग कहेंगे तो बता देता हूँ, ज़रूर बताऊँगा। आप लोगों से वादा किया है तो वादा तो निभाना ही पड़ेगा। तो आपको बता दूं, देखिए सन 2000 के पहले मध्य प्रदेश क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था। जब तक आप देखेंगे छत्तीसगढ़ आपका मध्य प्रदेश का हिस्सा था, लेकिन आप सभी को मालूम है कि छत्तीसगढ़ सन 2000 में अलग कर दिया जाता है मध्य प्रदेश से और एक नया राज्य बनाया जाता है। उसके बाद मध्य प्रदेश का नंबर दूसरा है क्षेत्रफल की दृष्टि से, पहले स्थान पर आपका राजस्थान है। और आपको बता दूं इसका राज्य बनाने की बात होती है 1 नवंबर 1956 को इसे राज्य बनाया गया था। 1 नवंबर सन 2000 को इसे पुनर्गठन करके छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया था। इसकी राजधानी की बात करें तो भोपाल है और यहाँ विधानसभा सीटें 230 देखने को मिलेगी, लोकसभा सीटें 29 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीटें आपको 11 देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये पॉइंट आप लोग याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं हम लोग, किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी माइकल किंडो का निधन हो गया, यानी कि मौत हो गई, यानी कि डेथ हो गई? बताइए इस किस खेल से जुड़े हुए थे? Hockey, football, cricket, basketball. तो हॉकी याद रखिएगा, इसमें क्या याद रखिएगा? हॉकी आप लोगों को याद रखना पड़ेगा, ये हॉकी से जुड़े हुए थे। वर्ष 1975 में हॉकी विश्व कप में भारत को जीत दिलाने वाले माइकल किंडो का 73 की एज में उनकी डेथ हो गई। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम लोग, क्वेश्चंस क्या पूछ रहा है अगला आपसे, किस देश ने हाल में ही मृत्युदंड की सजा को समाप्त कर दिया? आप लोग देखते हैं फांसी या मृत्युदंड यानी कि मौत की सजा, उसी की बात की जा रही है। तो इसमें आप देखेंगे Saudi Arab, Kazakhstan, Turkmenistan, Iran. तो याद रखिए कजाकिस्तान होगा इसमें। क्या होगा? कजाकिस्तान होगा। क्या होगा? कजाकिस्तान होगा इसमें। अब आप लोग कहेंगे कजाकिस्तान के बारे में कुछ बता दीजिए, तो कजाकिस्तान आप लोग देखते हैं ना, यूरेशिया में स्थित एक देश है, यूरोप में भी और एशिया में भी। ठीक है, और क्षेत्रफल के आधार पर आप देखें दुनिया का सबसे नौवां सबसे बड़ा राज्य है एक तरह से। और आपको बता दूं ये पहले सोवियत संघ का हिस्सा भी हुआ करता था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि 1991 में सोवियत संघ का विघटन हो गया था, यानी कि बट गया था, तो ये अलग राज्य बना था। इसकी राजधानी आप देखेंगे तो ये आपको नूर सुल्तान देखने को मिलेगा, समझ रहे हैं आप लोग। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। कजाक के राष्ट्रपति ने कानून में संसदीय प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए जिसमें मृत्युदंड के उन्मूलन का आह्वान किया, यानी कि ख़त्म करने की बात की गई है। ठीक है, मध्य एशियाई देशों में लगभग 20 वर्षों से विकलांग है एक तरह से। चलें आगे आगे हम लोग अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे। हमारे देश में अभी आप जानते हैं कि होती है मौत की सज़ा दी जाती है, फांसी दी जाती है, मृत्युदंड दिया जाता है। किसे आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? विमलेश कुमार गौड़, अजीत सिंह चावला, अरूप कुमार गोस्वामी, सीताराम शर्मा। बताइए आप लोग। तो इसमें आप लोग देखेंगे अगर तो क्या लगाओगे? अरूप कुमार गोस्वामी। क्या लगाओगे? अरूप कुमार गोस्वामी। ठीक है, मुख्य न्यायाधीश एक तरह से उच्च न्यायालय के, आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के बनाए गए हैं। ये आपको बता दूं सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं आपके। ठीक है, और अब बात आती है आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश के बारे में भी बता देता हूँ। पहले आप लोगों को मालूम होगा कि आंध्र प्रदेश का हिस्सा ही हुआ करता था तेलंगाना, लेकिन अब आप सभी जानते हैं कि उसे अलग राज्य बना दिया गया। इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। इसकी कैपिटल यानी कि अगर हम लोग राजधानी की बात करें तो अमरावती देखने को मिलेगा। और आप सभी लोगों को एक पॉइंट और याद होगा, ये क्वेश्चन भी कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था आपका आंध्र प्रदेश। और यहाँ अगर हम लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो आप लोगों को 175 सीटें देखने को मिलेगी। और विधान परिषद भी है यहाँ, तो विधान परिषद में यहाँ 58 सीटें देखने को मिलेगी। राज्यसभा में 11 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में 25 सीटें देखने को मिलेगी। कितनी? 25। ठीक है, आगे क्वेश्चन से हमारा अगला, किसे गूगल क्लाउड के एशिया प्रशांत क्षेत्र के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? आप लोग बताइए। इसमें पहला ऑप्शन क्या है आपका? शुभम सिंह, आदिल अहमद, पुरुषोत्तम सोनी, करण वाजवा। तो इसमें आप देखेंगे करण वाजवा। कौन? करण वाजवा। ये आप लोग गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म के बारे में बात करें तो आपको मालूम होगा ये लॉन्च हुआ था अप्रैल 2008 में। इसका ऑनर है आपका कौन है? गूगल ही है। ठीक है, यानी कि अब देखिए गूगल आप लोग सर्च करते हैं ना, गूगल को एक तरह से आज का भगवान समझने लगे हैं, कुछ भी बोलिए आपके सामने प्रकट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन पुरुष टेस्ट मैच में एम्पायरिंग करने वाली प्रथम महिला बनी है? कौन पुरुष टेस्ट मैच में एम्पायरिंग करने वाली प्रथम महिला बनी हुई? जैकलीन विलियम्स, बी कह रहा है आपसे किम कॉटन, सी कह रहा है हुमायरा फरा और डी कह रहा है क्लियर पोलोसाक। क्या लगाओगे इसमें? तो आप याद रखिए डी ऑप्शन होगा क्लियर पोलोसाक। ठीक है। और 7 जनवरी 2021 की बात है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक सिडनी में क्रिकेट ग्राउंड में मैच हुआ था और क्लियर पोलोसाक एम्पायरिंग करने वाली प्रथम महिला बनी है और 32 साल की ये पोलोसाक इस मैच में चौथे एम्पायर की भूमिका निभा रही थी। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किसे अपना अटॉर्नी जनरल चुना है? बताइए। Cameron Rose, Alex Jacinda, Merrick Garland, Peter Marvel. तो याद रखिए मेरिक गार्लैंड होंगे इसमें। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि अमेरिकी राष्ट्रपति पहले डोनाल्ड ट्रंप हुआ करते थे, अब नए निर्वाचित राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन। समझ रहे हैं आप लोग? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। प्रति वर्ष यानी कि हर साल प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? इसमें आपके सामने ऑप्शन है 8 जनवरी, 9 जनवरी, 10 जनवरी और ये है आपका 13 जनवरी। इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही होगा, वही ऑप्शन आप लोगों को चुनना है। अब आप लोग कहेंगे कि एक तो सही होगा लेकिन कौन सा सही होगा ये आप लोगों को बताना होगा। तो याद रखिए 9 जनवरी होगा इसमें। क्या होगा? 9 जनवरी आपका बिल्कुल सही होगा, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। और पहली बार ये 2003 में मनाया गया था, समझ रहे? कब मनाया गया था? 2003 में मनाया गया था इसे, 9 जनवरी। समझ रहे कि नहीं समझ रहे हो? अगर हम लोग इसकी विषय यानी कि थीम की अगर बात करें तो आत्मनिर्भर भारत में योगदान इसकी थीम रखी गई थी, क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि इस तरह की थीम के बारे में क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, समझ रहे हैं आप लोग? तो इनके बारे में भी ज़रूर याद रखा करिएगा। मालूम चला क्वेश्चंस आपके सामने आ गए और आप लोगों ने आंसर नहीं दे पाए।
नहीं दे पाए, समझ रहे हैं। आत्मनिर्भर भारत में योगदान। और इसके मुख्य अतिथि थे सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी। ये भी आप लोग याद रखिए। आप लोगों ने इतिहास में एक वाक्य पढ़ा होगा, एक हिस्ट्री में एक कुछ पॉइंट पढ़े होंगे कि 1915 में महात्मा गांधी, जिन्हें भारत का सबसे महान प्रवासी माना जाता है, वो दक्षिण अफ्रीका से वापस भारत लौटे थे। उन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया था और भारत के जीवन को सदैव के लिए बदल दिया था। एक तरह से उसी समय को एक तरह से आप लोग क्या मनाते हैं, प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इसे आप लोग याद रख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, किस राज्य में भारत का पहला फायर पार्क खोला गया है? किस राज्य में भारत का पहला फायर पार्क खोला गया है? आपके सामने है तमिलनाडु, झारखंड, महाराष्ट्र, उड़ीसा। तो आप लोग बताइए, तो ये देखने को मिलेगा उड़ीसा में। कहाँ? उड़ीसा में देखने को मिलेगा। उड़ीसा के भुवनेश्वर में देश का पहला फायर पार्क खोला गया है। इसका उद्देश्य सामान्य जन को अग्नि सुरक्षा से संबंधित उपायों के प्रति जागरूक करना है। ठीक है, याद रखिएगा। चलें तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलें, या फिर उड़ीसा के बारे में कुछ पॉइंट आप लोगों को बता दूं, वरना आप लोग कहेंगे कि उड़ीसा के बारे में आप लोगों को कुछ नहीं बताया। तो उड़ीसा के बारे में अगर हम बात करें तो 26 जनवरी 1950 को इसका गठन हुआ था। इसकी राजधानी आपको भुवनेश्वर में देखने को मिलेगी। और यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो 147 सीटें देखने को मिलेगी। राज्यसभा में आपको 10 सीटें देखने को मिलेगी। लोकसभा में आपको 20 सीटें देखने को मिलेगी। और इन सीटों को मैं इसलिए बता देता हूँ क्योंकि मैंने देखा है कई बार स्टेट PCS और सिविल सर्विस में आपका एक तरह से मिलान करने के लिए आ जाता है कि इस राज्य में इतनी सीटें हैं, आपको सही चुनना होता है उनमें से, तो आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, और वैसे अपने राज्य के बारे में तो आप लोगों को याद रखना ही होगा, क्योंकि आप लोग जब स्टेट लेवल का कोई एग्जाम देते हैं तो उसमें ज़रूर इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। अगला क्वेश्चन है, कौन भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी सेना के मुख्य सूचना अधिकारी बने हुए हैं? क्या बने हैं? मुख्य सूचना अधिकारी बने हुए हैं। इसमें देखें आप लोगों के अशोक निगम, अरविंद प्रजापत, राज अय्यर, रमेश लोखंडे। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? डॉक्टर राज अय्यर अमेरिकी सेना के पहले मुख्य सूचना अधिकारी CIO नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, तो इसे आप लोग याद रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें क्या लगाओगे? सी ऑप्शन बता चुका हूं। ठीक है, किस बैंक ने सेना के जवानों के लिए सौर सैलरी अकाउंट लॉन्च किया हुआ है? इसमें Axis bank, Bandhan bank, Canara bank, HDFC bank. बताइए कौन सी बैंक होगी? कौन सी बैंक की बात हो रही है? बंधन बैंक।
तो इसमें क्या लगाओगे? बंधन Bank. अब आप लोग कहेंगे बंधन Bank के बारे में कुछ बता दी, तो इसकी स्थापना सन 2000 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको कोलकाता में देखने को मिलेगा। कहाँ? कोलकाता में। कोलकाता जानते हैं ना, पश्चिम बंगाल में कोलकाता आप लोगों को मालूम होगा। और इसके लिए बंधन Bank ने आर्मी के साथ एक MOU भी किया हुआ है, हस्ताक्षर भी किया हुआ है। इस अकाउंट के माध्यम से सेना के जवानों को कई सुविधाएं भी दी जाएंगी और जीरो बैलेंस पर अकाउंट खुलेगा। खाते में 1 लाख रुपए से ज़्यादा की राशि पर 6% तक का ब्याज भी मिलेगा और Bank के सभी ATM पर अनलिमिटेड फ्री ट्रांजैक्शन की सुविधा भी मिलेगी। तो हमारे आर्मी, आप जानते हैं कि हमारे सेना हमारे लिए 24 घंटे खड़े रहते हैं। आप सोचिए, गर्मी हो, सर्दी हो, बरसात हो, कोई भी मौसम हो, वो हमारे लिए वहाँ खड़े हुए हैं। हमें उनका सम्मान करना चाहिए। एक ज्ञान की बात नहीं दे रहा हूँ। अगर हम लोग चैन की नींद ले रहे हैं, सो रहे हैं, सांस ले रहे हैं, तो उन्हीं की बदौलत। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन भारतीय अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के पहले उप महासचिव बने हैं? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ की बात हो रही है, AIFF की। तो अरुण यादव, विमल चावला, अभिषेक यादव, आनंद सिन्हा, बताइए आप लोग। तो इसमें अभिषेक यादव होंगे। ठीक है, कौन होंगे? अभिषेक यादव होंगे। अब आप कहेंगे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के बारे में कुछ बातें बताइए, तो इसकी स्थापना 1948 में हुई थी। ठीक है, FIFA की बात हो रही है। ठीक है, और वैसे आपको बताऊं तो ये बहुत पुराना संघ है, ये 23 जून 1937 में ही एक तरह से अस्तित्व में आ चुका था। हेडक्वार्टर की बात करें तो न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा, समझ रहे हैं, न्यू दिल्ली तो आप लोग जानते हैं ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि प्रति वर्ष विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है बताइए। तो इसके बारे में अगर हम लोग बात करें, एक आप देखिए दो तरह का हिंदी दिवस होता है, आप समझ रहे हैं। विश्व हिंदी दिवस या वर्ल्ड हिंदी डे आप सभी को मालूम होगा कब मनाया जाता है, 9 जनवरी, 10 जनवरी या 11 जनवरी या 13 जनवरी, बताइए कब मनाया जाता है। तो आप देखेंगे 10 जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 10 जनवरी को मनाया जाता है। लेकिन आप लोग याद रखिएगा एक बात और, 1975 में आयोजित पहली विश्व हिंदी सम्मेलन की वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए पहले विश्व हिंदी सम्मेलन का उद्घाटन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने किया हुआ था। ठीक है, और 10 जनवरी 2006 को पहली बार पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह के जरिए विश्व हिंदी दिवस मनाया गया था। और 14 सितंबर को आप लोगों को मालूम होगा हिंदी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। 14 सितंबर 1949 को राजेंद्र सिन्हा का 50वां जन्मदिन था, और क्योंकि उनकी कोशिशों के चलते ही आपको मालूम होगा कि हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया था। और आप भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 को आप लोग पढ़े हैं, इसमें आधिकारिक भाषाओं में से एक रूप में अपनाया गया है था। ठीक है, चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। याद रखोगे कि नहीं रखोगे, कि आप लोगों को भूल जाओगे? जनवरी। चलते हैं आगे, चलते हैं हम लोग। अब अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री माधव सिंह सोलंकी का 94 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, यानी कि डेथ हो गई उनकी, मौत हो गई उनकी। बताइए क्यों हुई, कुछ बताओगे? गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, हरियाणा। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए गुजरात के थे। कहाँ के थे? गुजरात के थे। अब अगर आप लोग कहें तो गुजरात के बारे में भी कुछ पॉइंट बता देता हूँ, और आपको मालूम होना चाहिए कि ये गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री थे और कांग्रेस के पार्टी के वरिष्ठ नेता भी रहे हैं। ठीक है, 4 बार मुख्यमंत्री के पद पर आ रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और एक बार ये भारत के विदेश मंत्री भी रह चुके थे। गुजरात की अगर हम लोग बात करें तो इसकी राजधानी आप लोगों को मालूम होगा कि गांधीनगर है। क्या है? गांधीनगर है। और इसकी स्थापना 1 मई 1960 को की गई थी। यहाँ आप लोगों को विधानसभा में 182 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में आपको 11 सीटें देखने को मिलेगी और लोकसभा में आपको 26 सीटें देखने को मिलेगी। कितनी? लोकसभा में आपको 26 सीटें देखने को मिलेगी। गुजरात लगाओगे, ठीक है। आपके प्रधानमंत्री और गृह मंत्री अभी वहीं के हैं, समझ रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। कौन व्यक्ति जेफ बेजोस को पीछे छोड़कर दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं? दुनिया के, समझ रहे हैं, दुनिया के सबसे अमीर। बिल गेट्स, मार्क जुकरबर्ग और एलोन मस्क या फिर मुकेश अंबानी। बताइए, मुकेश अंबानी को तो आप लोग जानते ही होंगे। तो इसमें आपको बता दूं कि इसमें होंगे आपके एलोन मस्क और टेस्ला के सीईओ हैं ये, ठीक है, एलोन मस्क दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। इनकी संपत्ति की बात करें तो 188.5 बिलियन डॉलर थी, जो अमेजन के सीईओ जेफ बेजोस की तुलना में 1.5 मिलियन डॉलर अधिक है। तो ये भी आप लोग याद रखिए। टेस्ला की बात करें तो इसकी स्थापना 1 जुलाई 2003 को हुई थी। हेडक्वार्टर आपको यूनाइटेड स्टेट्स में देखने को मिलेगा, यूएसए में।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है बताइए। आपके सामने 10 जनवरी, 11 जनवरी, 12 जनवरी, 13 जनवरी। तो आप सभी को मालूम होगा कि 12 जनवरी इसमें देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? 12 जनवरी। क्या? 12 जनवरी। और ये स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर मनाया जाता है। और इस वर्ष की इसकी थीम रखी गई युवा उत्साह नए भारत का, ठीक है। तो इसकी थीम में भी याद रखिए। अब आप लोग कहेंगे कि स्वामी विवेकानंद के बारे में भी बता दीजिए कुछ, तो इनके बारे में भी आप लोग वैसे पढ़े होंगे। तो इनका जन्म हुआ था 12 जनवरी 1863 में कोलकाता में, और इनकी डेथ हुई थी 4 जुलाई 1902 को, ठीक है, याद रखिएगा। चलते हैं आगे, चलते हैं हम लोग। कौन व्यक्ति अमेरिकी खुफिया एजेंसी CIA के नए निदेशक बने हैं? CIA जानते हो आप? देखते होंगे कि कई देशों, सभी देशों की लगभग आप देखिए खुफिया एजेंसी होती है। इसका पहला ऑप्शन है Cameron Charles, William Burns, Tom Pearson, Michael Moody. तो बताइए इसमें क्या करोगे? विलियम बर्न्स, ठीक है, तो इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और इसकी स्थापना 18 सितंबर 1947 को हुई थी, केंद्रीय खुफिया एजेंसी की, ठीक है, USA की। चलिए आगे चलें हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान मिला है बताइए। इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है आपसे 67वां, 79वां, 85वां, 91वां। बताइए आप लोग क्या करोगे, क्या लगाओगे? 85वां, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अब आप लोग कहेंगे कि हेनले पासपोर्ट, तो याद रखिए international air transaction transport association के आंकड़ों के आधार पर प्रतिवर्ष हेनले एंड पार्टनर्स द्वारा हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया जाता है, ठीक है, ये आप लोग याद रखें। जापान के पास अगर देखें आप लोग सबसे ऊपर देखने को मिलेगा, जापान के पास पासपोर्ट के साथ 191 देशों की यात्रा कर सकते हैं बिना वीजा के लिए, ठीक है। सिंगापुर को आप देखेंगे दूसरे नंबर पर है, ये 190 देशों की बिना वीजा की यात्रा कर सकते हैं अपने पासपोर्ट पर। कोरिया और जर्मनी आपका तीसरे नंबर पर है, ठीक है। भारत आप देखेंगे 85वें स्थान पर है। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो 107वें स्थान पर है। चीन की बात करें तो 70वें स्थान पर है। भूटान 90, श्रीलंका 100, बांग्लादेश 101, नेपाल 104। एक बात और आपको बता दूं, देखिए याद रखिए, जब भी इस तरह के कोई इंडेक्स आता है, रिपोर्ट आती है, सूचकांक आते हैं, तो उसमें हमारे पड़ोसियों का क्या स्थान है उन्हें भी याद रखा करिएगा, ठीक है।
चलते हैं आगे हम लोग अब, क्योंकि इनसे इंडेक्स रिपोर्टों और सूचकांकों से क्वेश्चंस आपके आते रहते हैं। प्रसिद्ध व्यक्ति वेद मेहता का डेथ हो चुकी, यानी कि मौत हो चुकी, वह क्या थे बताइए? लेखक थे या गणितज्ञ थे, वैज्ञानिक थे, अभिनेता थे? तो आप सभी को मालूम होगा कि लेखक थे, किताबों लिखने का काम करते थे। भारतीय अमेरिकी उपन्यासकार वेद मेहता का 86 वर्ष की उम्र में डेथ हो चुकी है। आपको बता दूं कि 20वीं सदी के एक ऐसे लेखक के तौर पर जाने जाते हैं जिन्होंने अमेरिकी पाठकों की भारत से पहचान कराई। और मेहता 24 किताबों में Walking the Indian Streets, Portrait of India और महात्मा गांधी एंड एपिस्टल्स शामिल है इसमें। ठीक है, तो 24 किताबें इन्होंने लिखी हुई हैं जो काफ़ी चर्चा में भी रही हुई हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने, प्रतिवर्ष भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय सेना दिवस तो आप लोगों को मालूम होगा ना, बताइए कब मनाते हैं? इसमें पहली डेट आप लोगों के सामने है 15 जनवरी, दूसरी कह रहा है 13 जनवरी और तीसरा कह रहा है 16 जनवरी, 11 जनवरी। तो आप लोगों को मालूम होगा कि 15 जनवरी को मनाया जाता है। कब? 15 जनवरी को। इसके बारे में कुछ और पॉइंट याद रख लीजिए। और 73वां भारतीय सेना दिवस मनाया गया है अभी, समझ रहे हैं आप लोग। और इसके बारे में और क्या याद रख सकते हैं, कुछ रखना है याद? सेना दिवस 15 जनवरी को, जो हमारे बहादुर सेनानी रहते हैं उन्हें सलामी भी दी जाती है इस दिन, समझ? तो यही हमारे लिए जिन लोगों ने अपनी जान निछावर कर दी है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कौन व्यक्ति इंटेल के नए CEO बने हैं? इसमें पहला ऑप्शन क्या कह रहा है आपसे? जेम्स फॉल्क, बी कह रहा है पेट गेलसिंजर, डी कह रहा है डेनियल गुड और डी कह रहा है जे जे स्मिथ। तो आप लोग क्या लगाएंगे? पेट और ए आप हैं गेलसिंजर। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। और इंटेल की अगर हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना 18 जुलाई 1968 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको यूएसए में ही, कैलिफोर्निया यूएस में ही देखने को मिलेगा। ठीक है, अधिकतर इस तरह की कंपनियां आप देखते होंगे यूएसए की ही रहती हैं। ठीक है, बी ऑप्शन होगा इसमें, आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति पुर्तगाल में भारत के नए राजदूत नियुक्त किए गए हैं? रंजन, इसमें क्या क्या कह रहा है?
रंजन ओसवाल, हारून खान, मनीष चौहान, निर्मल सिंह। तो इसमें आप सभी को मालूम होना चाहिए मनीष चौहान है। कौन है? मनीष चौहान है। भारत सरकार ने पुर्तगाल में मनीष चौहान को नया राजदूत बनाया गया है। भारतीय विदेश सेवा यानी कि IFS के 1994 बैच के अधिकारी मनीष चौहान रहे हैं। ठीक है, तो याद रखिए। चलते हैं आगे, आगे चलते हैं हम लोग। जारी टोमटोम ट्रैफिक इंडेक्स 2020 के अनुसार कौन दुनिया का सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर बना है? इसमें आपका बीजिंग चीन, मॉस्को रूस, मुंबई भारत, सिडनी ऑस्ट्रेलिया। तो याद रखिए आपका मॉस्को रूस होगा। क्या होगा? बी ऑप्शन होगा आपका। क्या लगाओगे? बी ऑप्शन लगाओगे। और मॉस्को आपको बता दूं दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर रहा है। इसके बाद दूसरे स्थान पर भारत की मुंबई रही है, आर्थिक राजधानी भी आप लोग कहते हैं, समझ रहे हैं? तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम लोग। क्या पूछ रहा है? प्रसिद्ध व्यक्ति गुलाम मुस्तफ़ा खान का डेथ हो गई, ये मौत हो गई, निधन हो गया, वह कौन थे? संगीतकार, वैज्ञानिक, पूर्व प्रधानमंत्री, पूर्व राष्ट्रपति। तो आप सभी को मालूम होगा कि संगीतकार थे, अच्छे संगीतकार थे। क्या थे? अच्छे संगीतकार थे। मशहूर शास्त्रीय गायक और संगीतकार रहे हैं। ठीक है, 89 साल की ईयर की उम्र में, 89 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। और गुलाम मुस्तफ़ा खान को साल 1991 में पद्मश्री भी दिया गया था, साल 2006 में पद्म भूषण और साल 2018 में पद्म भूषण भी दिया गया था। ठीक है, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया गया था, तो इन्हें याद रखिएगा गुलाम मुस्तफ़ा खान। आप लोगों ने कोई मूवी इस तरह की देखी होगी उसमें समझ रहे हैं, तो ये याद रखिएगा। 3 मार्च 1931 को इनका जन्म हुआ था और 17 जनवरी 2021 को इनकी डेथ हो गई थी। ये डेटें कम ही पूछता है, लेकिन बता देता हूँ कि कभी क्वेश्चन अगर बन जाए तो आप लोग आसानी से इसका आंसर दे सकेंगे। अगला क्वेश्चन है, किस देश के फुटबॉलर बेन रूनी ने खेल से संन्यास लिया है? ये किस देश के थे? इंग्लैंड, ब्राजील, रूस, कनाडा। तो याद रखिए इंग्लैंड के थे। कहाँ के थे? इंग्लैंड के थे। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। मैनचेस्टर यूनाइटेड के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी रहे वेन रूनी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। किसे भारत का पहला कोविड-19 का टीका लगा है? वैक्सीन की बात हो रही है। रमेश देसाई, वरुण कुमार, राजेश निराला, मनीष कुमार। बताइए आप लोग, मनीष कुमार होंगे इसमें। और ये क्वेश्चंस याद रखिए, हो सकता है कि आपकी परीक्षाओं में पूछ ले, क्योंकि 2020-21 में आपने देखा है कोरोना महामारी किस तरह से परेशान किया हुआ है। ठीक है, और दिल्ली के एम्स में भारत का पहला टीका लगा था, समझ रहे हैं? तो ये भी आप याद रखिएगा, मनीष कुमार। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। आगे क्वेश्चन है हमारा, 18 जनवरी 2021 को एनडीआरएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? एनडीआरएफ ने कौन सा अपना स्थापना दिवस मनाया है? 13वां या फिर 16वां या 21वां या 23वां? नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स के नाम से इन्हें आप लोग जानते हैं। इसकी स्थापना आपको मालूम होगा कि सन 2006 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आप 16वां है, कौन सा है? 16वां है, ठीक है। क्या लगाओगे? बी ऑप्शन आपका सही है। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल भी इसे आप लोग कहते हैं। और ये आपकी जनवरी 2006 में आई हुई थी, 19 जनवरी को। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। किस राज्य के राज्यपाल ने वन स्कूल वन ias योजना शुरू की है? तमिलनाडु, उड़ीसा, केरल, मेघालय। इनमें से आप लोग बताइए। तो ये इसमें होगा केरल। और आपको एक बात और बता देता हूँ, देखिए केरल बहुत अच्छा राज्य है, शिक्षा के क्षेत्र में देख लीजिए, महिलाओं की स्थिति के क्षेत्र में देख लीजिए, आप लोग संपत्ति के क्षेत्र में देख लीजिए, समझ रहे हैं, साक्षरता हो, लिंगानुपात हो, सबसे बेहतर प्रदर्शन करता है केरल। और इसकी राजधानी आप लोगों को मालूम है तिरुवनंतपुरम है। क्या है राजधानी? तिरुवनंतपुरम। और इसकी स्थापना की बात करें तो 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा सीटें आपको 140 देखने को मिलेगी, राज्यसभा 9 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में 20 सीटें देखने को मिलेगी। और आपने देखा होगा भारत में जो भी इंडेक्स निकलते हैं उसमें केरल लगभग टॉप पर ही रहता है। और बिहार आपने देखा, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश ये नीचे से टॉप कर रहे होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन हमारा, किस व्यक्ति के जन्मदिन पर 23 जनवरी को प्रतिवर्ष पराक्रम दिवस मनाने की घोषणा हुई है? बताइए इनमें से। मोरारजी देसाई, सुभाष चंद्र बोस, पीवी नरसिम्हा और एक है आपके चंद्रशेखर आजाद। कौन होंगे? आपने देखा होगा केंद्र सरकार ने हाल ही में महान स्वतंत्रता सेनानी और आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक थे नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, इन्हीं के एक तरह से आप जन्मदिन को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है और 23 जनवरी को ये मनाया जाएगा, ठीक है। और इस वर्ष आपने देखा होगा कि नेताजी की 125वीं जयंती मनाई गई है, 125वीं सुभाष चंद्र बोस। आपको बता दूं कि इनका जन्म 23 जनवरी 1897 को हुआ था। इनकी डेथ यानी कि मौत 18 अगस्त 1945 को हुई थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
किसने महिलाओं की एकल वर्ग में थाईलैंड ओपन 2021 का खिताब जीता हुआ है? बताइए। इनमें आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, मिया बेसफेल्ट, या फिर आपके हैं कैरोलिना मारिन, सी है ताइजू इंग, या डी है आन से इंग। बताइए क्या लगाओगे आप लोग? तो याद रखिए इसमें होगा कैरोलिना मारिन, ठीक है, कैरोलिना मारिन आपका सही रहेगा। इन्होंने ताई जू इंग को 21-9 और 21-16 से हराया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम फ्रूट किया है? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक। तो आपको बता दूं इसमें गुजरात होगा आपका, गुजरात सरकार ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राज्य के पूर्व राज्यपाल रहे माता प्रसाद का 96 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो आपको बता दूं इसमें अरुणाचल प्रदेश होंगे, ठीक है। क्या होगा? अरुणाचल प्रदेश। अब आप लोग कहेंगे कि अरुणाचल प्रदेश के बारे में कुछ बताइए, तो आपको बता दूं पूर्वी भारत में आप लोग देखते होंगे अरुणाचल प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। आपने देखा होगा म्यांमार और चीन की सीमा पर। इसे राज्य की बात करें तो इसे संघ शासित क्षेत्र बनाया गया था 21 जनवरी 1972 को, लेकिन राज्य का दर्जा मिला था इसे 20 फरवरी 1987 को। इसकी कैपिटल यानी कि आप देखेंगे राजधानी तो ईटानगर देखने को मिलेगी। यहाँ विधानसभा सीटें आपको 60 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीट 1 देखने को मिलेगी, लोकसभा सीटें 2 देखने को मिलेगी, ठीक है। और आपने देखा होगा चाइना कहता रहता है कि हिमाचल प्रदेश का कुछ भाग हमारा है, या फिर कहने लगता है कभी कभी कि पूरा हिमाचल हमारा है। माफ करिए, हिमाचल प्रदेश नहीं, क्या है, हिमाचल प्रदेश नहीं, अरुणाचल प्रदेश की बात करें। हिमाचल प्रदेश तो आप देखेंगे यहाँ आपका देखने को मिलेगा, कभी कभी हो जाता है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, फिलो फिलो में निकल जाता है। कौन गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बन चुकी हैं? बताइए। इसमें होगा सुरभि चावला, अनीता कुमारी, गीता राव, भावना कांत। तो भावना कांत है, ठीक है। क्या होगा? डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। भारतीय वायुसेना की पहली फाइटर पायलट भावना कांत बनी है, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हुई घोषणा के मुताबिक किस राज्य में भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय खुलेगा? श्रम आंदोलन संग्रहालय खुलेगा तमिलनाडु या फिर पंजाब या केरल, असम, बताइए इसमें। तो इसमें याद रखिए केरल होगा आपका। क्या होगा? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। सी ऑप्शन कैसा होगा? बिल्कुल सही होगा आपका। एक तरह से आप देखिए पर्यटन केंद्र भी बन जाएगा ये। चलिए आगे हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर किनके नाम पर रखा है? तो बाला साहब ठाकरे। और आप सभी जानते हैं बाला साहब ठाकरे के बारे में, उद्धव ठाकरे उन्हीं के बेटे हैं। और एक लंबे समय तक आप देखिए राजनीति में इनका हस्तक्षेप काफ़ी बढ़ा रहा है। इनकी जन्म की बात करें 23 जनवरी 1926 को इनका पुणे में जन्म हुआ था और 17 नवंबर सन 2012 में इनकी डेथ हुई थी मुंबई में, ठीक है, तो याद रखिएगा। और एक और बात बता देता हूँ, महाराष्ट्र के बारे में कुछ पॉइंट बता देता हूँ। आप लोग कहेंगे कि महाराष्ट्र के बारे में नहीं बताया हुआ है। महाराष्ट्र की राजधानी आप लोगों को मालूम है क्या है? मुंबई। सुने हो मुंबई। विंटर राजधानी की अगर पूछ ले तो नागपुर है, याद रखिएगा, ठीक है। और ये इसे राज्य बनाने की बात करें तो 1 मई 1960 को इसे राज्य बनाया गया था, ठीक है। और 1 मई को आप महाराष्ट्र डे भी मनाते हैं, महाराष्ट्र दिवस। यहाँ आपको देखने को मिलेगा विधानसभा सीटें 288, विधान परिषद भी है उसमें आपको 78 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में आपको 19 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में आपको 48 सीटें देखने को मिलेगी, ठीक है। चलते हैं आगे, चलते हैं आप। कौन व्यक्ति सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष बने? योगी आदित्यनाथ, नरेंद्र मोदी, मोहन भागवत, प्रवीण तोगड़िया। तो याद रखिए ये कौन होंगे? नरेंद्र मोदी साहब। ये हिंदू टेम्पल है, आपको मालूम है, गुजरात में, गुजरात में आपको देखने को मिलेगा। इतिहास में इसके बारे में आप लोगों ने काफ़ी पढ़ा होगा। और इस पद पर वो असीन यानी कि होने वाले चुनने वाले दूसरे प्रधानमंत्री हैं। इससे पहले आपने देखा होगा मोरारजी देसाई भी इस पद पर रह चुके हैं, मंदिर न्यास का अध्यक्ष नियुक्त हुए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्या करना है आगे। भारतीय रेलवे ने हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम बदलकर क्या रखा है? Mukherjee express, Gandhi express, Netaji express या सावरकर एक्सप्रेस?
तो याद रखिए नेताजी एक्सप्रेस इसका नाम रखा है, नेताजी एक्सप्रेस। अगला है, किस राज्य ने अपने पहले ऑनलाइन युवा रेडियो स्टेशन रेडियो हिल्स यंगिस्तान का दिल की शुरुआत की है? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो याद रखिए हिमाचल प्रदेश। चलिए हिमाचल प्रदेश का उल्लेख हो गया तो हिमाचल प्रदेश के बारे में कुछ बता देते हैं। और हिमाचल प्रदेश आप लोगों को घूमने की बड़ी इच्छा रहती होगी, पर्वतों की पर्वत देखने को मिलेंगे, बड़ा मौसम अच्छा। इसकी राजधानी शिमला है और दूसरी राजधानी इसकी धर्मशाला है। और इसे जब 25 जनवरी 1971 को राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा सीटें आपको 68 देखने को मिलेगी, राज्यसभा में 3 सीटें, लोकसभा में आपको 4 सीटें देखने को मिलेंगी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं हम लोग। कौन व्यक्ति टीसी सुशील कुमार की जगह LIC के नए प्रबंध निदेशक बने हैं? दीपक साय, जयराम ओसवाल, सिद्धार्थ मोहंती, रमन शर्मा। बताइए। LIC आप लोग जानते हैं ना, कभी बीमा बीमा कुछ करवाए हो? सिद्धार्थ मोहंती होंगे इसके, Siddharth Mohanty. Life insurance corporation के बारे में सुने हैं ना, यही LIC। इसकी स्थापना 1 सितंबर 1956 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। ठीक है, चलते हैं आगे, चलते हैं आप लोग। और आपको बता दूं, कुछ हम जो आंकड़े बताते हैं उससे ज़्यादा अगर आपके दिमाग में आते हैं तो आप लोग नीचे कमेंट में लिख दिया करिएगा, क्या फ़र्क पड़ता है। इससे क्या होगा, कुछ और लोग जुड़ते जाएंगे तो उन्हें इसका फ़ायदा होगा। जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में भारतीय सेना को कौन सा स्थान मिला है? पहला, तीसरा, चौथा या फिर सातवां? बताइए कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें आप देखेंगे हमें चौथा स्थान मिला है, फोर्थ नंबर पर हम लोग रहे हैं, 4वें नंबर पर, जिसमें भारतीय सेना को चौथा स्थान मिला है। और इसमें आप देखेंगे इस सूची में अमेरिका को दुनिया की सबसे ताकतवर सेना माना गया है और दूसरे नंबर पर रूस को रहा है और इसके अलावा तीसरे नंबर पर चाइना और चौथे नंबर पर हमारा नाम। अगले क्वेश्चन है, प्रसिद्ध व्यक्ति नरेंद्र चंचल का डेथ हो गई, इनकी मौत हो गई, ये कौन थे? गायक, लेखक या फिर अभिनेता या कवि? बताइए कौन थे? तो ये आप सभी जानते हैं गायक थे। कौन थे? गायक, गायक थे, गायक, गाना गाने वाले गायक। चलिए, कई इन्होंने कई प्रसिद्ध फिल्मों में के लिए गाने गाए हुए हैं, भजन भी किए हुए हैं। अगला क्वेश्चन हमारे, किसे जकार्ता में आसियान सचिवालय में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? मयंक जायसवाल, जयंत खोबरागड़े, आलोक सोनी, विनीत देशपांडे।
बताइए। तो याद रखिए जयंत खोबरागड़े हैं, खोबरागड़े हैं, ठीक है। इनके बारे में जकार यहाँ एक आया हुआ है आसियान, आप लोगों ने आसियान संगठन के बारे में सुने होंगे ना, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन होता है, ठीक है। इसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 में हुई थी और इसका मुख्य हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में देखने को मिलेगा। ये आप लोग याद रख सकते हैं। याद रखने में क्या जा रहा है, कुछ जाएगा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस भारतीय गणितज्ञ को वर्ष 2021 का माइकल एंड शीला यानी कि एवं शीला हेल्ड पुरस्कार मिला है? अजीत चंदपाल को, रणजीत सिंह सिंघल को, देवपाल माथुर को, निखिल श्रीवास्तव को। बताइए। तो याद रखिए निखिल श्रीवास्तव होंगे इसमें। कौन होंगे? निखिल श्रीवास्तव होंगे। जब आप लोग कोई अच्छा काम करते हैं तो आपको पुरस्कार मिलना अच्छी बात होती है। कैडिसन सिंगर समस्या और रामानुज ग्राफ पर लंबे समय तक अनुत्तरित सवालों को हल करने के लिए एक युवा भारतीय गणितज्ञ निखिल श्रीवास्तव को और दो अन्य लोगों के साथ 2021 के प्रतिष्ठित माइकल एवं शीला हेल्ड पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। और इनमें कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय बर्कले के निखिल श्रीवास्तव हैं, Ecole Polytechnique Federale de Lausanne हैं कि एडम मार्कस हैं और एल विश्वविद्यालय के डेनियल एलन स्पीलमैन शामिल हैं। तो निखिल श्रीवास्तव के बारे में याद रखिएगा अच्छे से, यही पूछा जा सकता है आपसे। बाकी दो को अगर याद रखना है तो रखिए, नहीं रखना है तो नहीं रखिए। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? 24 जनवरी, 22 जनवरी, 25 जनवरी, 21 जनवरी। बताइए। तो आप सभी जानते होंगे 24 जनवरी को मनाया जाता है। किसको? 24 जनवरी को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत आपको बता दूं कि 2008 में महिला और बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इसकी की गई थी। ये आप लोग जरूर याद सकता है, 24 जनवरी जरूर याद रखिएगा। और इसका उद्देश्य यही होता है कि भारतीय समाज में लैंगिक असमानता, बालिका शिक्षा का महत्व, उसके स्वास्थ्य व पोषण के बारे में जागरूकता फैलाना, समझ रहे हैं, महिलाओं को एक तरह से सशक्त बनाना, शक्तिशाली बनाना, इनका एक तरह से उद्देश्य ही रहता है।
और डिजिटल पीढ़ी हमारी पीढ़ी थीम इस साल की इसकी रही थी, तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। थीम से भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? 22 जनवरी को, 24 जनवरी को, 25 जनवरी को, 26 जनवरी को। बताइए। राष्ट्रीय मतदाता दिवस की बात हो रही है, 25 जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को मनाया जाता है। और इसके बारे में अगर कुछ और पॉइंट बताएं, इसका मनाने का उद्देश्य यही होता है कि मतदाताओं को जो मतदान करने की बात होती है, वोट डालने की, उसके प्रति जागरूक रखें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आपका वोट बहुत कीमती होता है एक तरह से लोकतंत्र को बचाने के लिए, आपके अधिकारों को बचाने के लिए, ठीक है। मतदाता इस साल की थीम की अगर बात करें हम लोग इस दिवस की, तो मतदाताओं को सशक्त, सचेत, सुरक्षित और जागरूक बनाना एक तरह से थीम रखी गई थी। अगर आप लोग जागरूक रहेंगे, आप लोग अगर ईमानदार नेता को चुनेंगे, तो आप सोचिए कि हमारे देश की स्थिति काफ़ी सुधरेगी। सुधरेगी कि नहीं सुधरेगी अब आप ही बताइएगा। नहीं सुधरेगी तो आपकी इच्छा पर मैं क्या बोल सकता हूँ उसमें आप, क्योंकि आप देखिए जो पैसा खर्च करेगा वो पैसा निकालेगा भी, इस बात को भी आप लोगों को जान लेना चाहिए, क्योंकि जब कोई खर्च करता है तो वो पहले निकालेगा ज़रूर। और आप सभी जानते हैं भारतीय निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था कब? 25 जनवरी 1950 को, एक तरह से आप कह सकते हैं उसी को मनाते हैं। और इस दिवस को मनाने की बात करें तो 25 जनवरी को 2011 से राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत हुई थी। चलते हैं आगे, चलते हैं हम। किस राज्य की सरकार ने बालिकाओं के लिए पंख अभियान की शुरुआत की हुई है? पंख अभियान, इसमें आप देखिए उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक। अब क्या होगा इसमें? मध्य प्रदेश होगा, ठीक है। पंख अभियान, इस तरह के अभियानों से भी क्वेश्चंस पूछने लगा है आजकल। इसके उद्देश्य की अगर बात करें तो बेटियों के शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक एवं मनोवैज्ञानिक विकास से है इसका उद्देश्य, ठीक है। और बेटियों का एक तरह से समग्र विकास हो, इसके लिए अभियान चलाया गया पंख। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। कितने बच्चों को राष्ट्रीय पुरस्कार बाल पुरस्कार 2021 मिला है? 25, 32, 43 और 57, बताइए। तो इसमें आप देखेंगे 32 होगा, 32 बच्चों को। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, बाल पुरस्कार।
केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने बच्चों के लिए एक तरह से ये पुरस्कार दिया हुआ है। इसमें कई बच्चे शामिल हैं। अगर आप कहें तो बच्चों के नाम भी बता देता हूँ। अमेया लगुणु, व्योम आहूजा, हृदय और कृष्णा, अनुराग रमोला, तनुज समद्दर, विनेश कैसम, सुहार्थ डे, ज्योति कुमारी, कुमार दिव्यांश सी, कामेश्वर जगन्नाथ वाघ मारे, राकेश कृष्णा के, श्रीनाभ मोजेस अग्रवाल, वीर कश्यप, नम्या जोशी, ए अर्चित राहुल पाटिल, आयुष रंजन, हिमेश चादलवादा, चिराग भंसाली, हरमनजोत सिंह, मोहम्मद शोएब, आनंद, अन्वेष शुभम प्रधान, अनुज जैन, सुनीत सिसोलकर, प्रसिद्धि सिंह, सविता कुमारी, अर्शिया दास, पलक शर्मा, मोहम्मद रफ़ी, काम्या कार्तिकेयन, खुशी चिराग पटेल, मंत्रा जितेंद्र हरखानी। ठीक है, नहीं आप लोग याद रखिएगा कोई। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नाम नहीं पूछा जाएगा, मुझे लगता है कि राज्यों में पूछा जाए तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन केंद्र में कोई परीक्षा होती है सेंट्रल लेवल की तो उसमें बहुत मुश्किल रहता है। 26 जनवरी 2021 को पूरे भारत में कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया है? 70वां, 72वां, 76वां, 78वां। तो आप सभी को मालूम होगा कि 72वां। क्या 72वां? आप सभी जानते हैं कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है और आप लोगों को मालूम होगा कि पहला गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 1950 को मनाया गया था। देखिए आज़ादी तो हमें आपका कब 15 अगस्त 1947 को मिल गई थी, लेकिन आप सभी जानते हैं कि पूरी तरह से हमारा जो संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को हुआ था। इस दिन कई संस्थाओं का एक तरह से बनाई गई थी, अस्तित्व में आई हुई थी, तो उसी को आप लोग याद रखिएगा। और एक 26 नवंबर भी होता है। आपको बता दूं 26 नवंबर 1949 को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान लागू किया गया था, इसीलिए आप जानते हैं कि संविधान दिवस के रूप में 26 नवंबर को मनाया जाता है। हुई घोषणा के अनुसार कितनी हस्तियों को पद्म सम्मान 2021 मिला है? पद्म सम्मान, तो आपको बता दूं पद्म सम्मान को आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं? 119 हस्तियों को, 119 लोगों को। अब आप लोग कहेंगे कि लिस्ट बता दीजिए तो बहुत बड़ी लिस्ट होगी, आप लोग कहें तो आप जैसा आप लोगों की इच्छा हो, इसमें कोई राय नहीं होनी चाहिए।
इसमें मुझे लगता है कि खास खास लोगों को आप लोग याद रखिएगा, खास खास लोगों को क्या याद रखिएगा, क्योंकि आपसे क्वेश्चंस अगर कोई चर्चा में रहा हो व्यक्तित्व और उसे अगर दिए गए होंगे तो ज़रूर मुझे लगता है क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना बनी रहेगी। क्या बनी रहेगी? क्वेश्चंस बनी रहेगी। 119 को एक तरह से आप देखिए, 7 को पद्म विभूषण मिला हुआ है, 10 को आप देखेंगे पद्म भूषण मिला हुआ है और 102 को पद्मश्री मिला हुआ है। आप सभी जानते हैं कि पद्म पुरस्कारों की घोषणा हर साल गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी को की जाती है और वर्ष 1954 में स्थापित किए गए थे ये पुरस्कार, ठीक है। और लेकिन 1978 हो, 1979 हो, 1993 हो, 1997 हो, इस दौरान ये निलंबित भी रहे, बंद भी रहे। और आप सभी जानते हैं यह भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिए। और पद्म विभूषण की बात करें तो असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है, पद्म भूषण उच्च क्रम की विशिष्ट सेवा के लिए और पद्मश्री प्रतिष्ठित सेवा के लिए दिया जाता है। बाकी आप लोगों को बता दूं कि देखिए जो नाम है उन्हें आप लोग कहीं से भी डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिएगा। उस समय आपने देखा होगा जब मिले थे उस समय हम लोगों ने बात भी की हुई थी, की थी या नहीं की थी, क्योंकि नाम एक तरह से आप देखिए। चलिए खैर थोड़ी बड़ी क्लास हो रही है लेकिन बता देता हूँ। पद्म विभूषण की बात करें तो 7 लोगों को मिला है। इसमें शिंजो आबे ये पब्लिक अफेयर्स में मिला है, जापान के हैं। एसपी बाला सुब्रमण्यम ये मरने के बाद इन्हें मिला है, कला के क्षेत्र में मिला है, तमिलनाडु के हैं। डॉक्टर वेले मुनप्पा हेगड़े ये मेडिसिन के क्षेत्र में है, कर्नाटक की। श्री नरेंद्र सिंह कफनी ये इन्हें मरने के बाद मिला है, साइंस एंड इंजीनियरिंग USA के हैं। मौलाना वहीदुद्दीन खान ये अध्यात्मिक के क्षेत्र में मिला है, दिल्ली के हैं। बीबी लाल पुरातत्व से जुड़े हुए दिल्ली के हैं। सुदर्शन साहू कला के क्षेत्र हैं, उड़ीसा के हैं। इन 7 नामों को याद रखिए, इनसे क्वेश्चंस बन सकता है। पद्म भूषण की बात करें तो इसमें आप देखेंगे कृष्णन नायर शांत कुमारी एक कला के क्षेत्र से जुड़ी हुए हैं, केरल से हैं। तरुण गोगोई इन्हें मरने के बाद मिला है, ये असम के क्षेत्र से हैं। और चंद्रशेखर कमरा ये साहित्य शिक्षा से जुड़े हुए कर्नाटक के हैं। सुमित्रा महाजन पब्लिक अफेयर्स से जुड़ी रही हैं, मध्य प्रदेश की हैं। नृपेंद्र मिश्रा सिविल सर्विस से जुड़े हुए हैं, उत्तर प्रदेश के। रामविलास पासवान इन्हें मरने के बाद मिला है, पब्लिक अफेयर्स बिहार के हैं। और केशु भाई पटेल इन्हें मरने के बाद मिला है, पब्लिक अफेयर्स से जुड़े रहे हैं, गुजरात के हैं। कल्बे सादित इन्हें भी मरने के बाद मिला है, अध्यात्म क्षेत्र से जुड़े हुए उत्तर प्रदेश के। रजनीकांत देवीदास ये उद्योग से जुड़े हुए महाराष्ट्र के हैं। तरलोचन सिंह पब्लिक अफेयर्स हरियाणा के हैं, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इन्हीं से मुझे लगता है अगर क्वेश्चंस पूछा जाए तो इन्हीं से आसानी से आप लोग उनके आंसर दे सकेंगे। आगे चलते हैं हम लोग। अब किसे मणिपुर हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस के रूप में नियुक्त किया गया है, बताइए। पहला ऑप्शन है जेपी खुराना, पीवी संजय कुमार और आरपी त्रिपाठी और एक है आपके के के रंजन।
के के रंजन। अब आप लोगों को बता देना है चार में से कौन सही हुआ है, तो याद रखिए इसमें आपके पीवी संजय कुमार होंगे, पीवी संजय कुमार। देखिए अब यहाँ मणिपुर की बात हुई तो मणिपुर के बारे में कुछ पॉइंट बता देता हूँ आप लोगों को। आप देखते हैं मणिपुर पूर्वी भारत में है एक राज्य और इसकी राजधानी इम्फाल है, आप लोगों को मालूम है। और इसे राज्य बनाने की बात हो तो आपको बता दूं 15, इसे अगर राज्य बनाने की बात हो, इसे मर्ज किया गया था, इंडिया में मिलाया गया था 15 अक्टूबर 1949 को, मालूम है कि नहीं है। और यहाँ विधानसभा सीटें आपको 60 देखने को मिलेगी, लोकसभा सीट 1 2 देखने को, लोकसभा सीटें 2 हैं और राज्यसभा सीट 1 है। ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, पूर्व भारतीय खिलाड़ी प्रशांत डोरा का निधन हुआ है, वो किस खेल से संबंधित थे? इसमें आपका ए ऑप्शन कह रहा है फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट, बास्केटबॉल। तो याद रखिए फुटबॉल से जुड़े हुए थे, फुटबॉल से, किससे? फुटबॉल से। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन दो एक्सप्रेस पर हवाई पट्टी बना, कौन दो एक्सप्रेस पर हवाई पट्टी वाला भारत का पहला राज्य बना है? गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मणिपुर। तो याद रखिए उत्तर प्रदेश होगा। अब आप कहेंगे कि उत्तर प्रदेश के बारे में भी कुछ पॉइंट बताइए। आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य है। एक बात और आपको मालूम होगा कि यहाँ लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद हो, सबसे ज़्यादा सीटें आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसीलिए कहा भी जाता है कि दिल्ली की जो गद्दी है इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होके जाता है। और आप देखिए अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही चुने जाते हैं। वर्तमान प्रधानमंत्री को देख लीजिए, बनारस से चुनकर आते हैं। तो इसे आप देखेंगे कि कब राज्य बनाया गया था, 24 जनवरी 1950 को राज्य बनाया गया था। इसीलिए आप देखते हैं 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आप देखेंगे यहाँ विधानसभा में आपको 403 सीटें देखने को मिलेगी, विधान परिषद भी यहाँ उसमें 100 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में 31 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में यहाँ 80 सीटें देखने को मिलेगी। ठीक है, तो याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम लोग। जारी ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान है बताइए? दूसरा, पांचवा, सातवां, नौवां। तो याद रखिए सातवां है। क्या है? सातवां है। क्या है? सातवां है। Global climate index risk index, इसमें सातवां स्थान है। ठीक है, तो इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं। इसमें अगर हम लोग वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक समझ रहे हैं, सातवें नंबर पर है इंडिया। अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण थिंक टैंक जर्मन वॉच ने वैश्विक जलवायु सूचकांक जारी करता है। ठीक है, और ये हर साल जारी किया जाता है। क्या हर साल जारी किया जाता है? चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अब सातवां स्थान है।
ग्लोबल क्लाइमेट इंडेक्स। इसमें अगर आप लोगों ने एक और मुझसे सवाल पूछना चाहिए था, वैसे आप लोगों के लिए पूछा नहीं, चलिए पूछा नहीं, क्या बोल रहा कि बाद में पूछते भी हम। इसमें एक और क्वेश्चन बन सकता है कि टॉप पर कौन है, क्या है टॉप पर, सबसे ऊपर कौन है? तो जापान है। ऊपर क्या है? जापान है, ठीक है। किस व्यक्ति को 2021 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार मिला है? रघुनाथ दास, पदम सिंह, रमेश नगर कोटी, राजेंद्र भंडारी। बताइए कौन है? राजेश भंडारी। कौन है? राजेश भंडारी, ठीक है, इन्हें आप लोग याद रख सकते हैं। आपदाओं पर वैज्ञानिक अध्ययन की शुरुआत करने वाले राजेंद्र कुमार भंडारी को एक तरह से पुरस्कार दिया गया उनके काम के लिए। और 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती होती है ना, उसी दिन इसकी घोषणा की जाती है। चलते हैं आगे चलते हैं। अमेरिकी प्रशासन ने किस भारतीय को ऊर्जा विभाग के चीफ ऑफ स्टाफ के पद पर नियुक्त किया है? इसमें आप देखें विष्णु शर्मा, पिंकी जहां, तारक शाह, तृप्ति घोषाल। तो याद रखिए तारक शाह होंगे, ठीक है। इसमें क्या होंगे? तारक शाह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस राज्य की सरकार ने जेल पर्यटन नामक पहल की शुरुआत की हुई है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, झारखंड, केरल। तो याद रखिए महाराष्ट्र होगा। जेल पर्यटन की शुरुआत यानी कि जेल घूमने की एक तरह से नई पर्यटन शुरू किया हुआ, तो महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, कौन एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? इसमें है रिजा ओलेक्स, फिनी मूरे और काजा कलास, लिसा हेंडरसन। तो याद रखिए काजा कलास है, काजा कलास है। और आपको बता दूं 1991 में स्वतंत्रता हासिल करने के बाद एस्टोनिया ने देश में पहली बार किसी महिला को प्रधानमंत्री बनाया गया है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं एस्टोनिया की। आपको बताना है कि हमारे देश की सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी, पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी और दुनिया की सबसे पहली प्रधानमंत्री महिला किस देश की बनाई गई थी, कौन थी वो बताना है। और याद रखिए एस्टोनिया आपकी यूरोप का देश है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। किसे मिस्र में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? इसमें आपका ऑप्शन है दिस्वेश कुमार सिन्हा, विमल कुमार नेट, अजीत विनायक गुप्ते, रमेश विकास त्रिपाठी। तो याद रखिए अजीत विनायक गुप्ते होंगे इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति कजाकिस्तान में भारत के अगले राजदूत नियुक्त किए गए हैं? तो इसमें निहार जो सोनी, वरुण चतुर्वेदी, अरविंद घोष, शुभदर्शनी त्रिपाठी। तो इसमें याद रखिए शुभदर्शनी त्रिपाठी होंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्या पूछ रहा है अगला क्वेश्चन आपसे?
स्वामीनाथन जानकी रमन और अश्विनी कुमार तिवारी किस बैंक के नए एमडी बने हैं? तो आप लोगों को बताना है किसके हैं, तो एसबीआई के। किसके? एसबीआई के। और एसबीआई के बारे में अगर बात करें तो 1 जुलाई 1955 को इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? एसबीआई के, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, मुंबई में। ठीक है, तो इसमें एसबीआई। किसे 42वें उपसेना प्रमुख के रूप में नियुक्ति की गई है? किसकी? के के Singh, M K Tiwari, CP Mohanty, JP Joshi. तो याद रखिए सीपी मोहंती होंगे इसमें। जारी वर्ष 2020 के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? बताइए। 86वां, 89वां, 92वां, 96वां। तो आपको बता दूं इसमें 86वां मिला हुआ है हमें। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। इसे आप लोग क्या कहते हैं? भ्रष्टाचार बोध सूचकांक भी कहते हैं, करप्शन। और ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है। 2019 में भारत को 180 देशों में से 80वां स्थान मिला था। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है। इसकी स्थापना 1993 में बर्लिन जर्मनी में की गई थी। और इसका प्राथमिक उद्देश्य यही कि नागरिकों के उपाय के माध्यम से वैश्विक भ्रष्टाचार का मुकाबला करना और भ्रष्टाचार के कारण उत्पन्न होने वाली आपराधिक गतिविधियों को रोकने के हेतु कार्रवाई करना इसका मेन उद्देश्य है। ठीक है, इसमें कुल 101 तरफ से आप कहिए कि कितने देशों को 180 देशों को शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रति वर्ष यानी कि हर साल भारत में किस व्यक्ति की स्मृति को में 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है? इसमें पहला ऑप्शन है आपके सामने भगत सिंह, महात्मा गांधी या फिर राजीव गांधी या पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो बताइए आप लोग, तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा, इसमें महात्मा गांधी लगाओगे आप लोग। क्या लगाओगे? महात्मा गांधी। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 को शाम के टाइम बिड़ला हाउस में आपने देखा होगा नाथूराम गोडसे के द्वारा गोली मारकर कर दी गई थी और इस दिन को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा। और महात्मा गांधी के बारे में वैसे आप लोगों को मालूम भी होगा कि इनका जन्म 2 अक्टूबर 1869 में हुआ था। इनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। प्रतिवर्ष विश्व कोष्ठ दिवस कब मनाया जाता है? इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है 29 जनवरी को, बी कह रहा है 30 जनवरी, 31 जनवरी या फिर 1 फरवरी को। बताइए क्या करोगे?
तो इसमें आप लोग 30 जनवरी लगाओगे। क्या लगाओगे? 30 जनवरी लगाओगे। 30 जनवरी को क्या मनाया जाता है? दुनिया भर में आप देखेंगे विश्व जो कुष्ठ दिवस होता है ना, इसे मनाया जाता है। तो ये भी आप लोग, इसका उद्देश्य यही होता है मनाने का, देखिए कि लोगों के बीच कुष्ठ रोग जो होता है इसको लेकर जागरूकता पैदा हो और वो इसके रोकथाम के लिए कुछ उपाय अपनी तरफ से भी करें और आप देखिए कुछ लोग सरकारें भी करें। तो ये भी आप लोग याद रखिए। और मेरा मानना है देखिए कि कोई भी अगर दिवस मनाया जाता है तो इसी के लिए मनाया जाता है कि लोगों में जागरूकता उस जिस उद्देश्य से वो मनाया जा रहा है उसके प्रति बढ़े। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति एशियाई क्रिकेट परिषद के सबसे युवा अध्यक्ष बने हैं? ए कह रहा है मुरली कार्तिक, बी कह रहा है राकेश जेटली, सी कह रहा है जय शाह और डी कह रहा है आशीष नेहरा। और आप सभी को जय शाह के बारे में तो मुझे लगता है कि आप सभी जानते भी होंगे। तो इसमें आप लोग लगाएंगे क्या? जय शाह। किसके बेटे हैं जय शाह, आप लोगों को बताना है। अगर हम लोग एशियाई क्रिकेट काउंसिल की बात करें, एशियाई क्रिकेट परिषद की, तो इसकी स्थापना 19 सितंबर 1813, माफ करिए 19 सितंबर 1983 में हुई थी। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिए। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो कोलंबो श्रीलंका में आपको देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं हम लोग, कौन व्यक्ति नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के नए CEO बने हैं? RS Sharma, SS Agarwal, PK Mathur या फिर आपका डी ऑप्शन है JK Singhal. बताइए इसमें क्या लगाओगे? कुछ लगाओगे भी? तो याद रखिए RS Sharma, क्या है? RS Sharma है इसकी। ठीक है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। और इसकी फाउंडेड यानी कि स्थापना की बात करें तो 2018 में इसकी स्थापना की गई थी, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के मुताबिक किस राज्य को न्याय देने के मामले में शीर्ष स्थान मिला हुआ है, यानी कि टॉप स्थान मिला हुआ है? इसमें तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल या फिर झारखंड। तो याद रखिए इसमें महाराष्ट्र है आपका, क्या है? महाराष्ट्र है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या है? कौन व्यक्ति SBI card के नए MD और CEO बने हैं? इसमें ध्रुव पुरी, अमन जैन, राम मोहन राव, रामचंद्रन दास। तो याद रखिए इसमें आपका सी ऑप्शन होगा। क्या होगा? सी ऑप्शन होगा। SBI के बारे में पहले भी बता चुका हूं, फिर से एक बार सुन लीजिए। State of bank स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात आए तो 1 जुलाई 1955 को इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको SBI का, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, मुंबई में देखने को मिलेगा। ठीक है, ये आप लोग याद रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्या कह रहा है, कौन भारतीय मूल की महिला नासा की कार्यकारी प्रमुख बनी हुई है? नासा को आप लोग जानते हैं कहाँ की अंतरिक्ष एजेंसी है और हमारी एजेंसी का, अंतरिक्ष एजेंसी का क्या नाम है? इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है अनीता कांत, रश्मि देशपांडे, भव्या लाल, निशा त्रिपाठी। तो याद रखिए भव्या लाल हैं। ठीक है, और नासा आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं? ये समझ रहे हैं? इसकी स्थापना, नासा की स्थापना आप देखेंगे 29 जुलाई 1958 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन DC USA में देखने को मिलेगी और USA यानी कि अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है ये। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, जिसे आप लोग the National Aeronautics and Space Administration भी कहते हैं। ठीक है, इसरो आप लोगों ने सुना होगा, हमारी अंतरिक्ष एजेंसी है भारत की। किस क्रिकेट टीम ने सैयद मुस्तफ़ा अली ट्रॉफी 2021 का खिताब जीता है? बताइए। बड़ौदा, तमिलनाडु, बिहार, गुजरात, इनमें से आप लोगों को एक ऑप्शन चुनना है। एक ऑप्शन तो चुनना है, लेकिन सही कौन है ये चुनना है। तो आपको मालूम होना चाहिए तमिलनाडु है इसमें। क्या है? तमिलनाडु है। और तमिलनाडु के बारे में कुछ और बता देता हूँ, हो सकता है कि आपसे क्वेश्चंस पूछ ले। देखिए तमिलनाडु की राजधानी कहाँ है, सबसे पहले तो यही क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, मैं ही पूछ रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ, मैं ही पूछ रहा हूँ आप लोगों से। बताइए, आपको दक्षिण भारत में देखने को मिलता है ना चेन्नई, सुना है तमिलनाडु चेन्नई। तो तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। और इसकी अगर राज्य बनाने की बात हो तो 26 जनवरी 1950 को इसे राज्य बनाया गया था। और यहाँ आप लोग देखेंगे लोकसभा सीटें आपको 39 सीटें देखने को मिलेंगी, 39 लोकसभा सीटें, राज्यसभा सीटें 18 और विधानसभा सीटें 234। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। चलिए, तो ये है आपके जनवरी महीने के जो भी घटनाएं रही हैं उनसे जितने तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उनका एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। आप लोग जब भी पेपर देने जाते हैं तो इन्हें जाकर आप लोग देख सकते हैं और आप लोग अच्छे, मुझे लगता है कि कोई क्वेश्चंस बनता है तो आसानी से उसके आंसर भी आप लोग दे पाएंगे। इसी तरह के हम लोग जो भी फरवरी महीने की घटनाएं हैं उनका भी ओवरव्यू इसी तरह से हम लोग ले लेंगे, सभी क्वेश्चंस को शामिल करके बात करेंगे। ठीक है।